आज हम यहाँ पर खड़े मसालों को यूज़ करके एक रेसिपी बना रहे हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है वो रेसिपी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधी कटोरी साबुत धनिया, एक टेबलस्पून जीरा, एक टेबलस्पून सौंफ और हाफ टेबलस्पून अजवाइन, थोड़ी सी लौंग और काली मिर्च दरदरी करके कुटी है मैंने इनको, और चार से पाँच साबुत लाल मिर्च जिनको मैंने हल्का सा तोड़ लिया बीच में से, दो चम्मच कसूरी मेथी और थोड़ा सा हींग। यहाँ पर एक बॉल में मैं जो हमने ये धनिया लिया है वो डाल दूँगी और सौंफ, जीरा, अजवाइन और ये लाल मिर्च हमारे को सबको मिक्स कर देना है। अब जो ये हमने कसूरी मेथी ली है दो चम्मच, ये भी इसमें डाल दूँगी और थोड़ा सा मैं डालूँगी इसमें हींग। और अब इसमें डालूँगी मैं आधी कटोरी बेसन। यहाँ पर एक कटोरी में मैंने दो चम्मच पानी लिया है। अब आप इसको इसमें आपको इसमें डालना है आधी चम्मच नमक, स्वाद अनुसार कर लीजिएगा आप, आधी चम्मच अमचूर पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। इनका हमें एक घोल बना लेना है। आपके पास अनारदाना है तो आप इस रेसिपी में अनारदाना भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो ये हमने मसालों मसाले सब मिक्स किए थे और बेसन मिक्स किया है, अब इस घोल को इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एकदम से सारा नहीं डालेंगे। डालते हुए आपको मिक्स कर लेना है। ये देखिए, ये ऐसा गाढ़ा गाढ़ा सा हो गया, बिल्कुल ही सूखा सूखा सा। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डालूँगी और इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारा मिश्रण तैयार हो चुका है सारे मसालों का, बेसन का। इसमें आप बारीक कट के बारीक काट के लहसुन भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगेगा इसमें। यहाँ पर कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल पकने रख दिया था। अब मैंने फ्लेम को कम कर दी है। आपको हाथ में थोड़ा सा ऐसे पानी लगाना है और आपको थोड़ा सा इसको ऐसे हाथ से दबाते हुए इसमें डाल देना है। ज़्यादा पतला नहीं करना और ज़्यादा मोटा नहीं रखना, ऐसा रखना है जिससे वो अंदर तक सिक जाए।
ये सारे मसाले सबके घरों में होते ही हैं। कुछ आपका चटपटा खाने का अलग सा मन है तो आप बना के खा सकते हैं, बहुत जल्दी बन जाएगा। और बिल्कुल अलग सी रेसिपी है और बहुत जल्दी बनने वाली एक रेसिपी है। ऐसे करके हम इसे सेक लेंगे। जब ये सिक जाएगा तो हम इसे उतार लेंगे। जब ये थोड़ी सी सिक जाएँगी तो आपको ऐसे इनको पलट लेना है। आप समझ ही गए होंगे आज हम क्या बना रहे हैं। आज हमने यहाँ पर बनाई है खड़े मसालों को मिक्स करके उसकी पकौड़ी। ये देखिए, अभी इनको थोड़ा सा टाइम लगेगा सिकने में। जब ये सिक जाएँगी तो हम इन्हें उतार लेंगे। ये देखिए, ये तल चुकी हैं। अब इसे मैं उतार लूँगी। कितनी अच्छी लग रही है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है इनकी। आपको ऐसे पानी लगा लेना हाथ में और इनको ऐसे लेते हुए ऐसे दबाते हुए इनको आपको कढ़ाई में डाल देना है। आप इसमें हरी मिर्च, लहसुन, प्याज कुछ भी ऐड कर सकते हैं, पर वो बारीक कटा हुआ होना चाहिए, ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। मैंने खाली मसाले की बनाई है जिससे मसाले का टेस्ट अच्छा आएगा। ऐसे ही हम बाकी के घान भी डाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमारी खड़े मसालों की पकौड़ियाँ बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं। कितनी अच्छी लग रही हैं, करारी करारी चटपटी पकौड़ियाँ। ये देखिए, इसमें आपको हर मसाले का अलग अलग टेस्ट और फ्लेवर आएगा और खाने में टेस्टी हैं और हेल्दी तो होता ही है खड़ा मसाला। ये देखिए कितनी करारी बनी है। तो ये थी आज की रेसिपी।